स्टूडेंट, क्या हाल है आप सब लोगों का। Welcome in my class science study by Khan and please subscribe my channel. तो आज हम पढ़ेंगे जो हमारी क्लास +2 है CBSE, उसका एक बहुत ही मैथमेटिक्स का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, उसका नाम है वेक्टर अलजेब्रा। उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलो ये अपना शुरू करते हैं आज हम। तो सबसे पहले करते हैं इंट्रोडक्शन उसकी। हम जो हमारी 10.1 एक्सरसाइज है वो 10th chapter है हमारा, तो उसके बारे में हम थोड़ा इंट्रोडक्शन करते हैं। उसमें ये वेक्टर है क्या, वेक्टर है क्या, तो हम देखते हैं कि जैसे हमारे पास मान लो हमने किसी पर्सन से उसकी हाइट पूछी, तो उसने मुझे हाइट बता दी अपनी। तो जो ये हाइट है, हमने इसकी हाइट पूछी, तो ये क्या है हमारा स्केलर प्रोडक्ट, स्केलर, ओके, ये क्या है स्केलर। और अगर हम हाइट के साथ साथ, अगर मैं हाइट की एग्जांपल ना लूं, अगर मैं ले लूं कि हमने कोई बॉल होती है वो थ्रोन करी, ठीक है, और वो जो जैसे यहाँ पर हम खड़े हुए हैं, यही पर्सन है, और इसने एक बॉल फेंकी और वो बॉल की जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर जाए गिरेगी। मतलब बॉल जब यहाँ गिरेगी वो जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर है, तो वो कहीं भी गिर सकती है, ठीक है ना। मान लो कि वो इस साइड भी गिर सकती है, ये 10 मीटर है, ठीक है, या फिर इस साइड गिर सकती है और कहीं भी गिर सकती है। मतलब जो मैंने ये रंग बिरंगी से डिनोट कर दी तो कहीं भी गिर सकती है, ठीक है ना। लेकिन जब हम ओनली इसकी डिस्टेंस की बात करते हैं तो वही क्या है, स्केलर, स्केलर फॉर्म है। और अगर हम कहते हैं कि जैसे कि हमारे पास, मैं बनाता हूँ यहाँ पर एक कोऑर्डिनेट सिस्टम सा, उसमें मैं मान लेता हूँ कि ये जो हमारी डायरेक्शन है ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है एंड ये साउथ है। और जो वो पर्सन है जो बॉल फेंक रहा है वो यहाँ खड़ा हुआ है ओरिजिन पे, और यहाँ से वो बॉल फेंक रहा है, और वो कहाँ फेंक रहा है, इस डायरेक्शन में, ईस्ट, ठीक है ना, ईस्ट डायरेक्शन में वो अपनी बॉल फेंक रहा है। वो ये जो अपना डिस्टेंस है, और ये कितना डिस्टेंस है हमारा 10 मीटर। तो अगर हम डिस्टेंस के साथ साथ उसकी डायरेक्शन बताए, उसकी दिशा भी बताए कि वो किस दिशा में गिर रही है, मान लो वो इस साइड गिर सकती है, वेस्ट में या नॉर्थ में तो साउथ में, लेकिन गिरेगी एक टाइम पे एक जो हमारी दिशा है, ठीक है ना, वहाँ गिरेगी। जैसे ईस्ट में गिर सकती है, नॉर्थ में भी, वेस्ट में भी, साउथ में भी, तो एक साइड गिरेगी। तो जब हम उसके मैग्नीट्यूड के साथ साथ, ठीक है ना, उसके मैग्नीट्यूड के साथ साथ, अब आप बोलोगे कि मैग्नीट्यूड कहाँ से आया, ये मैं न्यू वर्ड लाया हूँ। जैसे हाइट है, तो हाइट क्या है, जैसे हम ओनली अगर हाइट की बात करते हैं तो ये क्या है, मैग्नीट्यूड है। अगर इसकी, अब जैसे मैंने यहाँ पर डिस्टेंस की बात की तो ये क्या हमारा मैग्नीट्यूड है, और अगर मैं उसके साथ डायरेक्शन की बात भी कर देता हूँ तो वो क्या है, वो क्या है, वो डायरेक्शन है, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। तो देखते हैं हम एक एग्जांपल, जैसे कि हम मानते हैं कि जैसे स्केलर, हम मानते हैं स्केलर क्या होते हैं। स्केलर जैसे उसमें क्या आता है, जैसे हमारे मास है, जो हमारा वेट मान लो, अगर वेट है, वेट की कोई डायरेक्शन नहीं होती, तो वो क्या है हमारा, ये क्या है, मैग्नीट्यूड की ओनली फॉर्म में है, इसका ओनली मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है ना, इसका ओनली मैग्नीट्यूड होता है मास का। तो ये क्या है हमारा स्केलर है। और अगर हम यहाँ देखते हैं कि अगर हम टेम्परेचर की बात भी करें तो टेम्परेचर की डायरेक्शन नहीं होती, वो टेम्परेचर तो इंक्रीज कर रहा है, घट रहा है या बढ़ रहा है, तो ये क्या है, ये भी क्या स्केलर है। और अगर हम वेक्टर में देखते हैं, अगर हम फोर्स की बात करते हैं तो जो फोर्स जो क्वांटिटी है वो क्या है हमारा, वो हमारा वेक्टर प्रोडक्ट, जो वेक्टर प्रोडक्ट है, क्योंकि अगर हम फोर्स लगाते हैं तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हम फोर्स लगाते हैं, हम ये नहीं कहते फोर्स लगा दी, कहाँ लगाई, किस डायरेक्शन फोर्स लगाई। उसके साथ साथ अगर हमारा वेलोसिटी है तो वो भी क्या है हमारा वेक्टर प्रोडक्ट है। और अगर हमारा यहाँ पर एक्सेलरेशन है, ये क्या है, वेक्टर है। और हमारा प्रेशर है तो प्रेशर भी क्या है हमारा वेक्टर है। तो ये सब वेक्टर है। मतलब अगर हम मैग्नीट्यूड के साथ साथ उसकी दिशाएं बताएं, जैसे कि हमने ये ग्राउंड क्रिकेट ग्राउंड है, ठीक है, ग्राउंड क्रिकेट का, यहाँ प्लेयर खड़ा है, ये पिच है इसकी, यहाँ से बॉल फेंकी, ये हिट करेगा तो बॉल मान लो कि 200 मीटर जाके गिरी, ठीक है ना, कहीं दूर इसने सिक्स मारा, तो जो हमारी गेंद है, जो हमारी बॉल है, वो 200 मीटर जाके दूर जाके गिरी। तो अगर हम ओनली इसका बताएंगे कि कितने डिस्टेंस पे गिरी, तो जो डिस्टेंस है हमारा वो क्या है, मैग्नीट्यूड है, ओनली क्या है, मैग्नीट्यूड है। तो हम कह सकते हैं कि ये क्या है हमारा स्केलर है। अगर हम बोलते हैं कि वो कौन सी डायरेक्शन में गिरी, कहीं भी गिर सकती है, इधर इधर इधर, तो मैंने बोला कि इसके फ्रंट में गिरी, अगर हम ये डायरेक्शन लेते हैं, इसकी फ्रंट जो डायरेक्शन है इसका स्ट्रेट वहां जाए गिरी, तो वो क्या है, अगर मैं इसकी डायरेक्शन बता रहा हूँ कि स्ट्रेट जाए गिरी, तो वो क्या है हमारा हैं वो क्या है, वेक्टर है। क्योंकि मैंने ये तो बताया कि वो 200 मीटर तो गिरी, बट वो स्ट्रेट में गिरी, ठीक है। तो मैंने डिस्टेंस के साथ साथ 200 मीटर के साथ साथ मैंने बताया कि वो स्ट्रेट में गिरी, मैंने डायरेक्शन बता दी, मतलब मैंने उसको एक टैग लगा दिया डायरेक्शन का, तो वो क्या है, वेक्टर हो गया। तो इस वेक्टर की हम देखते हैं कुछ तरह की अपनी किस्में सी होती हैं, हम देखते हैं इसकी, ठीक है ना। वेक्टर जो हमारा है, तो ये तो हमारा हो गया वेक्टर के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। हाँ, और एक आपको बात बता दूं कि जैसे हम वेक्टर को डिनोट कर रहे हैं, जैसे अब ए बी है, जैसे मान लो ये पॉइंट है, हम डिनोट कैसे करते हैं वेक्टर को। अब जैसे ये ए बी है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, और इसकी अब देखो आप ए और बी इसके बीच में जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस है जो उसके बीच में, ये तो क्या है इसका मैग्नीट्यूड, क्योंकि ओनली डिस्टेंस है, ठीक है ना, ये क्या अपना डिस्टेंस है। बट मैं इसको थोड़ा सा, चलो कोई बात नहीं, अब अगर इसको हम डायरेक्शन दे दें कि वो बी की तरफ है, तो ये क्या वेक्टर बन जाता है। और वेक्टर को हम अगर इसको हम डिनोट करेंगे तो ये तो हमारा हो गया मैग्नीट्यूड, ठीक है, ए बी मतलब ये डिस्टेंस बता रहा है। अगर इसके ऊपर हम ये ऐसे साइन पा देंगे, ठीक है, एरो का, तो ये क्या बन जाता है, वेक्टर, ठीक है ना। तो ये बन जाता है हमारा वेक्टर। अब हम आगे पढ़ते हैं, और मैं थोड़ा आपको थोड़ा और इसकी इंफॉर्मेशन, जैसे ए बी को मान लो इसका डिस्टेंस क्या है, ए है, इसका जो डिस्टेंस है, इसका मैग्नीट्यूड है वो क्या है, ए है। तो इसको हम क्या करेंगे कि जो वेक्टर है ए बी किसके इक्वल है, वेक्टर ए के, स्मॉल ए के। तो अब आगे हम करते हैं, आगे हम करते हैं यूनिट वेक्टर। आप इसको नोट कर लेना अपनी कॉपी पे, यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर क्या है हमारे, हम देखते हैं। <coughs> यूनिट वेक्टर का मतलब हो क्या है कि जो हमारा मैग्नीट्यूड है वो 1 है, उसको ही हम बोलते हैं यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर किसको कर रहा है कि यूनिट वेक्टर अगर होगा तो उसमें क्या होता है, जो मैग्नीट्यूड होता है ना हमारा, जो हमारा मैग्नीट्यूड होता है वो किसके इक्वल हो जाता है, 1 के, ठीक है। कोई हमारे क्वांटिटी है तो उसका मैग्नीट्यूड कितना है, 1 है। इसको हम कैसे डिनोट करते हैं, मान लो कि हमारे पास एक वेक्टर है, कोई भी क्वांटिटी वेक्टर की, मान लो हमारे पास ए बी वेक्टर है, ठीक है। अब मैं इसका जानना चाहूँगा इसका जो यूनिट वेक्टर क्या है, तो इसका यूनिट जो वेक्टर होगा, यूनिट वेक्टर तो क्या होगा, देखो आप, जो ए बी वेक्टर को हम ए बी लिखेंगे, ठीक है, और जो नीचे हमारा आएगा ए बी मैग्नीट्यूड। और आपको मैं एक बात बता चलूँ, मैंने पिछला जो हमारा था उसमें मैंने ये तो बता दिया कि मैग्नीट्यूड है। अगर ये मान लो कि हमारे पास ए बी वेक्टर है, ये जैसे इस फॉर्म में था, अगर मैं यहाँ पर ये मोड पा दूँ तो ये ए बी वेक्टर नहीं रहा, this is a magnitude. क्योंकि ये जो चीज़ है अपनी ए बी वेक्टर, ये तो वेक्टर है, और अगर ए बी मैग्नीट्यूड मैं पा दूँ और ये किसके इक्वल होता है, सी ए बी, ए बी अगर लिख दो तो वो भी मैग्नीट्यूड है अपना, और अगर ए बी वेक्टर मोड पा दो तो वो भी मैग्नीट्यूड है। तो यहाँ पर भी हमने वही करा, यहाँ A B vector A B होता तो हम यहाँ पर ऐसे कुछ लिख देते हैं, ठीक है। अगर ए बी भी लिखते हो तो आप कोई गलत नहीं होगा ये, ठीक है ना। और मैं बात बता चलूँगा आपको कि यूनिट वेक्टर हम किसका निकाल रहे हैं, ए बी वेक्टर का। तो हम यहाँ पाएंगे जो यूनिट वेक्टर हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि ए बी कैप, ठीक है, A B cap equal to A B vector upon A B vector का मोड, ठीक है। ये हो गया हमारा यूनिट वेक्टर, ठीक है। इसको आप ध्यान से नोट कर लो। अब इसके बाद हम पढ़ते हैं यूनिट वेक्टर तो हमारा हो गया, अब पढ़ते हैं हम जीरो वेक्टर कि जीरो वेक्टर क्या होता है। तो थोड़ा सा मैं इसको कलरफुल कर देता हूँ। जीरो वेक्टर के आपको साथ साथ चलता रहे पता, कोई कहीं गंद पड़ जाता है। जीरो वेक्टर, तो अब हम पढ़ते हैं जीरो वेक्टर। तो ये जीरो वेक्टर में क्या है, तो अब हम पढ़ते हैं जीरो वेक्टर। तो ये जीरो वेक्टर में क्या है कि मान लो कि हमारे पास दो वेक्टर हैं, मतलब हम वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ए बी से। तो ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, और जब ये A B point A and B एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड करे, क्योंकि यहाँ पर क्या है ये दो अलग अलग हमारे पास पॉइंट थे ए और बी के, बट यहाँ क्या है कि ए बी जो है वो एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड कर रहे हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, जीरो वेक्टर, ठीक है। जब ए एंड बी एक ही पॉइंट पे सेम पॉइंट पे कोइंसाइड करते हैं तो उसको हम बोलते हैं जीरो वेक्टर। और हमें पता है कि ए बी को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं वेक्टर को, मैंने पीछे जो आपको पढ़ाया, बट यहाँ क्या है वो कोइंसाइड कर रहा है तो उसको हम बोलेंगे जीरो वेक्टर। अब आगे हम जो पढ़ेंगे, जीरो वेक्टर हमारा हो गया, यूनिट वेक्टर हमारा हो गया, अब हम पढ़ते हैं को इनिशियल वेक्टर। तो हमारा जो पॉइंट है वो है को इनिशियल को इनिशियल वेक्टर। तो को इनिशियल वेक्टर क्या है, हम देखते हैं कि जब हमारे पास दो से या दो एक मतलब एक से ज़्यादा वेक्टर हैं, जैसे कि आपको मैं थोड़ा कलरफुल कर देता हूँ, जैसे एक पॉइंट है यहाँ पर, मान लो ये पॉइंट है जो मैंने ब्लैक डिनोट किया है, और अगर हमारे पास दो तीन वेक्टर हैं, जैसे हमारे पास ये वेक्टर यहाँ से गया, ये वेक्टर क्या है, ए है, और मेरे पास एक वेक्टर मैंने ये पिंक सा जो किया वो क्या है, वेक्टर बी है, और मेरे पास एक और वेक्टर है वो क्या है, वेक्टर सी है, ठीक है ना। तो ये तीनों वेक्टर का जो ये स्टार्टिंग पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट है, वो सेम है। वो क्या है, ये इसको अगर मैं ओ मान लूं, इस पॉइंट को अगर मैं ओ मान लूं, तो ये क्या है, इसका जो तीनों का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वेक्टर का वो ओ है, सेम है। तो इसको हम बोलते हैं को इनिशियल वेक्टर। ओके स्टूडेंट, आपको ये समझ आया। इसके बाद हमारा है जो टॉपिक को इनिशियल हो गया, अब हम करते हैं कोलीनियर। क्या टॉपिक है हमारा, मैं थोड़ा सा कलरफुल कर देता हूँ डिनोट इसको भी। ये है हमारा कोलीनियर लीनियर वेक्टर। तो ये हमारा क्या है, कोलीनियर वेक्टर, इसको समझना आप। तो जैसे कि हमारे पास ये हमारे पास इसको भी मैं थोड़ा रंग बिरंगी डिनोट करता हूँ कि एक हमारे पास वेक्टर है ये वाला, इसको मैंने डिनोट किया ऐसे ए एंड बी से, एंड दूसरा जो वेक्टर है वो ये है, इसको भी मैंने डिनोट किया ए एंड बी से, और जो थर्ड हमारा जो वेक्टर है वो ये ऑरेंज सा है, इसको भी मैंने किया ए और बी से डिनोट। बट इन तीनों में क्या है, देखो मैंने कुछ ना कुछ डिफरेंस किया, एक तो इसका मैग्नीट्यूड दोनों का तीनों को सेम नहीं, इक्वल नहीं है, ये इससे छोटा, इससे बड़ा, इससे बड़ा, ठीक है ना। तो अब हम क्या करते हैं, जैसे कि इस वेक्टर की जो डायरेक्शन है वो इस तरफ है, ठीक है, तो ये दूसरे वेक्टर की डायरेक्शन कुछ इस तरफ होगी, एंड अगर जो ये तीसरा वेक्टर है इसकी जो डायरेक्शन होगी वो इस तरफ होगी। तो ये क्या है हमारे पास, इसकी डेफिनेशन क्या बनती है कि अगर जो हमारे पास जो वेक्टर है, ठीक है, अगर वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम ना हो और उसकी डायरेक्शन सेम ना हो और वो वेक्टर क्या पैरेलल हो, आपस में पैरेलल हो, तो उसको हम बोलते हैं कोलीनियर वेक्टर। तो इसको हम लिख सकते हैं कि the vectors has Magnitude and direction although different but all vectors are parallel to each other and therefore this is called a collinear vector। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इक्वल वेक्टर। अब हम करते हैं इक्वल वेक्टर, इक्वल वेक्टर। तो आप देखना इसको, इक्वल वेक्टर को। इक्वल वेक्टर इजी है, मैं आपको डिनोट बताता हूँ। जैसे कि हमारे पास एक वेक्टर ए बी है और सेकंड जो वेक्टर हमारे पास ए बी ए बी है। ये जो वेक्टर, अगर इसको ए बी ना डिनोट करूँ, मैं इसको सी डी डिनोट कर लूँ, मैं डिफरेंट कर लूँ सी डी, ठीक है, सी डी कर लूँ इसको मैं, तो ये वेक्टर क्या है, इन दोनों का मैग्नीट्यूड भी सेम है एंड इसकी डायरेक्शन भी सेम है, तो ये क्या है, इक्वल वेक्टर। तो मैं ज़्यादा हो तो मैं इसकी थोड़ी डेफिनेशन लिख लेता हूँ, अगर मैं चाहूँ कि मैं शुरू से थोड़ी सी इसकी डेफिनेशन लिखना चाहता हूँ। जैसे कि ये ज़ीरो वेक्टर था हमारा सबसे पहले, इसकी मैं डेफिनेशन लिखते हैं। If a vector represent by A and B point and A and B point coincide at a same point is called zero vector. But co-initial vector, if more than one vector starting from or starting and originating from same point is called co-initial vector। हमारे पास ये हुआ। अब आगे जो हमारी है collinear vector, if more than one vector have different magnitude as well as different direction, but these vectors are parallel to each other. आगे equal vector, if more than one vector have same magnitude and as well as same direction are called equal vector। ये हमारा हो गया। तो इसके बाद हम कर लेते हैं जीरो वेक्टर भी हो गया हमारा, यूनिट वेक्टर भी हो गया, इक्वल वेक्टर भी हमारा हो गया। कोई टॉपिक तो अगर छूटा ना हो तो उसके बेस हम कर लेते हैं। कोलिनियर वेक्टर भी, इक्वल भी हो गया। एक टॉपिक रह गया नेगेटिव वेक्टर, ठीक है ना। हम करते हैं अब नेगेटिव वेक्टर। नेगेटिव वेक्टर, तो नेगेटिव वेक्टर क्या है हमारा कि अगर हमारे पास दो वेक्टर हैं like AB and CD, तो ये जो वेक्टर है इनका क्या है, मैग्नीट्यूड तो सेम होगा बट जो डायरेक्शन डिफरेंट होगी। तो इसमें क्या है, सेम डेफिनेशन है कि if more than one vector have same magnitude, तो इसमें क्या सेम है कि same magnitude but different direction. ये सेम ऊपर वाली है but different direction, different direction are called negative vector. तो बच्चों आज हमारी ये इंट्रोडक्शन पूरी हुई। इसके बाद हम करेंगे एक्सरसाइज 10.1, ओके, नेक्स्ट लेक्चर में। तो if you in good mood then subscribe my channel and like this video and share this video to your friend, college friend, school friend. Okay, thank you so much इस वीडियो देखने के लिए। Bye bye.